दोस्तों, आप किस प्रकार से अपना सीटेट का रिजल्ट चेक कर सकते हो, आइए जानते हैं। आपको गूगल क्रोम ओपन करना है, सर्च बार में आपको CTET लिखना है और उसे सर्च कर लेना है, ठीक है। पहली जो वेबसाइट ओपन होगी सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखो ये सीरीज चल रही है, ठीक है। जैसे ही ये आगे होगी आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है सीटेट अगस्त 2023 रिजल्ट, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा। फिर यहाँ देखो लिखा है सीटेट अगस्त 2023 रिजल्ट, इसके ऊपर सर्च करोगे, क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ठीक है। एंटर your roll number, जैसे ही आप यहाँ पर रोल नंबर डालोगे किसी का भी, ठीक है, तो आप अपना रिजल्ट देख सकते हो, ठीक है। जैसे मैं आपको यहाँ पर रोल नंबर डाल के दिखाता हूँ, 18, तो यहाँ पर रोल नंबर डालने के बाद आप सबमिट पर क्लिक कर देना, ठीक है। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको अपना रिजल्ट यहाँ शो करने लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडालॉजी 30 में से 17 नंबर है, तो टोटल जो नंबर है वो काफ़ी कम है, ठीक है। 150 में से 61 नंबर हैं, ठीक है। तो ये क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं भाई साहब, ठीक है। 40.67% बने हैं। और उसके बाद दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट के ऐसे मैसेज आ रहे हैं कि बीएड वालों का रिजल्ट क्या आया है। जी हाँ दोस्तों, बीएड वालों का रिजल्ट भी डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। बीएड वालों का भी रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। और काफ़ी स्टूडेंट ये पूछते हैं कि ज़्यादा पास हुए हैं या ज़्यादा फेल हुए हैं। तो दोस्तों मेरी अभी तक 25 से 28 स्टूडेंट से बात हो चुकी है, आप यकीन कीजिएगा, जिसमें से 17 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके नंबर बहुत कम थे, ठीक है, और रियलिटी में जब फाइनल रिजल्ट आया फिर भी वो पास नहीं कर पाए, ठीक है। उनके नंबर इस तरह से आए हैं, किसी के 78 हैं, कोई 79 पर है, ठीक है, मतलब 70 और 80 के बीच में है, वो पास नहीं कर पाए। इनमें से सिर्फ 7-8 स्टूडेंट ही पास हुए हैं, ठीक है। और बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने बीपीएससी का एग्ज़ाम दिया था, उसके अंदर Bpsc prt का एग्ज़ाम दिया था, उसके अंदर उनके काफ़ी अच्छे मार्क्स थे, लेकिन सीटेट का जो एग्ज़ाम हुआ है इसको ये क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं लेवल 1 को। आपको पता है कि अपेयरिंग वाले स्टूडेंट थे, इनसे सीटेट मांगा गया था। अब सीटेट ना होने की एवज में इनको Bpsc prt की परीक्षा से बाहर कर दिया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, क्योंकि ये फेल हो चुके हैं सीटेट में और सीटेट का सर्टिफिकेट होगा नहीं इस वजह से, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंट तो सीटेट में इस वजह से भी फेल हो गए हैं कि वो इस सामंजस्य में थे कि हम सीटेट की तैयारी करें या BPSC prt की तैयारी करें, वो दोनों की तैयारी एक साथ कर रहे थे, जिस वजह से सीटेट में वो मात खा गए, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं, हताश और निराश होने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। फिर से सीटेट एग्जाम होने वाला है। मुझे पता है Bpsc prt का जो एक अवसर आपके पास था वो निकल चुका है, लेकिन फिर से मौका मिलेगा, ठीक है। इस बार अच्छे से तैयारी करना ताकि आपका सीटेट भी दोबारा से क्लियर हो जाए और Bpsc prt का एग्ज़ाम भी दोबारा से क्लियर हो जाए। और मैं आपको यह भी बता दूं, इस बार का जो रिजल्ट रहा है, ठीक है, मतलब कि मान लो 100 स्टूडेंट ने सीटेट का एग्ज़ाम दिया है, ठीक है, 100 में से 55 से 60% स्टूडेंट ही पास हो रहे हैं, ठीक है। पिचपन पिचपन तक मान के चलो 45% स्टूडेंट इस बार लगभग माना जा रहा है कि फेल के कगार पर है, ठीक है। किसी के नंबर कोई पेपर फर्स्ट में पास है तो कोई सेकंड में पास नहीं हुआ है, ऐसे भी काफ़ी सारे केसेज हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। इस तरह से आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं।